नमस्कार, आप देख रहे हैं जियो news. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक जियो news को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर जियो news को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। प्रधानमंत्री पर कुमारस्वामी का बड़ा हमला, कहा पार्टी एजेंडे के चलते चुनी 5 अप्रैल की तारीख। जी हां, पीएम narendra modi ने सभी देशवासियों से आग्रह किया है कि 5 अप्रैल यानी कि रविवार रात 9 बजे 9 मिनट के लिए लोग अपने घरों की लाइट बंद करें और इस दौरान लोग अपनी बालकनी, गेट के बाहर या फिर आंगन में दिया, टॉर्च, मोमबत्ती या फिर मोबाइल की फ्लैश लाइट जलाकर इस बढ़ती बीमारी से लड़ाई में एकजुटता दर्शाएं। अब कर्नाटक के पूर्व सीएम एच डी कुमारस्वामी ने इस मामले पर प्रतिक्रिया दी है। उनके अनुसार पीएम मोदी ने यह फैसला भाजपा के स्थापना दिवस के अवसर पर किया है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि narendra modi ने पीएम के पद का दुरुपयोग किया है। 6 अप्रैल 1980 को भाजपा की स्थापना हुई थी और आज 5 अप्रैल है, यानी कि भाजपा के 40 वर्ष पूरे हुए हैं। उन्होंने कहा कि इस बढ़ती हुई बीमारी से लड़ाई के हालात में भाजपा स्थापना दिवस नहीं मना सकती थी, इसलिए पीएम मोदी ने पूरे देश के हाथ में ही दिया थमा दिया। पीएम मोदी को साफ करना चाहिए कि 5 अप्रैल ही क्यों, यदि इस फैसले के पीछे कोई वैज्ञानिक कारण है तो भी वो बताएं। जी हां, इस बढ़ती हुई बीमारी से घिरे अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के हाइड्रोक्लोरोक्वीन दवा के ऑर्डर की आपूर्ति करने के आग्रह पर भारत ने कहा कि एक जिम्मेदार देश होने के नाते हमसे जितना हो सकेगा हम मदद करेंगे। भारत ने अमेरिका को स्पष्ट तौर पर बताया है कि हम अपने 1.3 अरब आबादी को इस बढ़ती हुई बीमारी से सुरक्षित करने के बाद ही इस बढ़ती हुई बीमारी के मरीजों और स्वास्थ्य कर्मियों को रोग निरोधी दवा हाइड्रोक्लोरोक्वीन की आपूर्ति करेंगे। आपको बता दें कि डोनाल्ड ट्रंप ने फोन पर पीएम मोदी से इस बढ़ती हुई बीमारी के मरीजों के इलाज के लिए हाइड्रोक्लोरोक्वीन टैबलेट्स की आपूर्ति करने की मांग की है। सीएम योगी ने कहा, स्थिति नियंत्रण में है, तबलीगी जमात के कारण ही बढ़े पॉजिटिव केस। जी हां, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने सरकारी आवास पर प्रदेश के सभी सांसद व मंत्रियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत की। सीएम योगी ने कहा कि स्थिति हमारे नियंत्रण में है, लेकिन तबलीगी जमात के कारण ही पॉजिटिव केस के मामले बढ़े हैं। सीएम योगी ने लॉकडाउन खत्म किए जाने की स्थिति में भीड़ को कैसे व्यवस्थित किया जाए और सोशल डिस्टेंसिंग बरकरार रखें, इस पर भी सुझाव मांगे हैं। सीएम योगी ने उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन खत्म करने के संकेत दिए हैं। सीएम ने कहा कि 15 अप्रैल को लॉकडाउन खत्म होने पर बड़ी चुनौती होगी। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन खुलने के बाद भी सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करवाना सभी की जिम्मेदारी होगी। मुख्यमंत्री ने कहा कि 15 अप्रैल से लॉकडाउन समाप्त होगा तो मैं चाहूंगा कि अगर हम 15 तारीख से लॉकडाउन खोलेंगे तो एकाएक भीड़ बढ़ेगी। इसे रोकने के लिए आप लोगों का सहयोग चाहिए, क्योंकि अगर अचानक भीड़ सड़कों पर निकलेगी तो स्थिति अनियंत्रित हो सकती है। इसकी वजह से सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा।
पीएम मोदी ने की ब्लैकआउट की अपील तो बिजली कंपनियों ने कहा रात नौ बजे सिर्फ लाइटें बंद करें, फ्रिज, टीवी, पंखे नहीं। जी हां, इस बढ़ती बीमारी के खिलाफ लड़ाई की अगुवाई कर रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रात नौ बजे नौ मिनट के लिए ब्लैकआउट की अपील की है। पीएम मोदी के ब्लैकआउट अपील से बिजली कंपनियों के हाथ पांव फूले हुए हैं। पावर कंपनियों और बिजली विभाग को ग्रिड फेल होने का डर सता रहा है। दरअसल नौ बजे अचानक देश भर में लाइटें बंद होने के बाद फ्रीक्वेंसी गिरने से ग्रिड के फेल होने की आशंकाएं हैं। ऐसे में बिजली विभाग के अधिकारियों ने लोगों को सलाह दी है कि वो ब्लैकआउट के दौरान सिर्फ घरों की लाइटें ही बंद करें, बाकी के उपकरण नहीं। ऐसे में ग्रिड फेल होने की संभावना को कम किया जा सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से अपील की है कि वो रात नौ बजे नौ मिनट के लिए अपने घरों की लाइटें बंद करें और दिया और कैंडल जलाएं। जनरल वीके सिंह ने कहा, तबलीगी जमात के लोगों को ऐसी सजा मिलेगी जिसे वो याद रखेंगे। जी हां, केंद्रीय मंत्री और गाजियाबाद के सांसद वीके सिंह ने कहा कि गाजियाबाद में तबलीगी जमात के लोगों ने जो हरकत की है उसकी उनको ऐसी सजा मिलेगी जिसे हर कोई याद रखेगा। उन्होंने कहा कि इस तरह की हरकत किसी भी हाल में बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों पर अंकुश लगाने के लिए पर्याप्त कानून मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि इनके खिलाफ कार्रवाई के लिए कानून के हर अनुच्छेद का इस्तेमाल किया जाना चाहिए ताकि ऐसे लोग आगे फिर ऐसी गंदी हरकत ना करें। प्रशासन उन पर सख्ती से सख्त कार्रवाई कर रहा है।